तो good morning everyone and welcome to the online classes. तो जैसा कि आप सभी अच्छे से जानते हैं कि हम लोग अभी रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के बारे में पढ़ रहे हैं। तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में जैसे कि आप लोगों ने देखा कि योगिता ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया कि हम लोगों ने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था। तो लास्ट क्लास में जो हम लोगों का आखिरी स्टेप जो हम लोगों ने पढ़ा था वो ये था कि हम किस तरीके से हमारे जो डीएनए रिकॉम्बिनेंट डीएनए हमने बनाया है, जैसे कि मान लीजिए ये हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए है, मतलब आरडीएनए। इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को हमने किस प्रकार से हमारे होस्ट में इंसर्ट करवाया उसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। होस्ट कभी भी जो है एक बैक्टीरियल सेल होता है, host cell usually bacterial cell के रूप में लिया जाता है और बैक्टीरियल सेल के अंदर जो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए को इंसर्ट करवाना is not a easy task. इसके लिए बहुत सारे तरीके होते हैं, जैसे कि आयन ट्रीटमेंट होता है, इलेक्ट्रोपोरेशन होता है, थर्मल शॉक होता है। ऐसे डिफरेंट तरीके होते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए को होस्ट सेल के अंदर इंसर्ट करवाने के लिए। तो इस प्रकार से इंसर्ट तो हमने करा लिया। अब जो नेक्स्ट जो करते हैं उसको देखते हैं। नेक्स्ट है आइसोलेशन ऑफ रिकॉम्बिनेंट सेल्स। ये इसमें क्या होता है देखते हैं। Isolation of recombinant cells, isolation of recombinant cell. The transformation process generates a mixed population of transformed and non-transformed host cells. अब ये जो होस्ट था हमारा, जिसके अंदर हमने प्रवेश कराया किसको, हमारे आरडीएनए को, हमारे मतलब रिकॉम्बिनेंट डीएनए को। अब इस होस्ट के अंदर जब हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए को इंसर्ट करवाया, प्रवेश करवाया, तो जाहिर सी बात है ये वाला डीएनए और इसका खुद का डीएनए दोनों मिक्स एंड मैच होंगे, ठीक है। ये अगर इसके अंदर का जो डीएनए है वो अलग डीएनए है और ये वाला डीएनए जो था ये आपका अलग डीएनए था जिसको आपने इंसर्ट करवा दिया, तो दो अलग-अलग डीएनए के होने की होने की वजह से क्या होता है, ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस होती है। मतलब जो आपका होस्ट है जिस प्रकार से पहले रहता है वो उस प्रकार से ना रहकर ये किस प्रकार से हो जाएगा, आपका ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, एक नया रूप जो है इसमें दिखेगा हम लोगों को। क्यों? क्योंकि हमने क्या किया है, हमने दो एक प्रकार का डीएनए उसमें अलग टाइप से हाइब्रिड डीएनए को हमने उसमें इंसर्ट करवाया है हमारे recombinant डीएनए को, जिसकी वजह से उसकी बॉडी में चेंजेस होना स्टार्ट होंगे, उसमें ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस होगी, वो चेंज होना स्टार्ट करेंगे, ट्रांसफॉर्म होना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो ट्रांसफॉर्मेशन की जब प्रोसेस होती है, इस वर्ड को सभी याद रखेंगे, ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस होगी। और ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस क्यों हो रही है? क्योंकि हमने recombinant डीएनए इंसर्ट करवाया है। अब आपकी बॉडी में आपको अगर कुछ प्रॉब्लम है या फिर कुछ प्रॉब्लम नहीं है तो भी अगर आपने आपने बुखार की दवाई खा ली, अगर आपको बुखार नहीं है तो भी, तो आपकी बॉडी में अल्टीमेटली स्वेट आना स्टार्ट होगा, क्योंकि दवाई अपना असर दिखाना स्टार्ट करती है। तो अगर हमारी बॉडी हो चाहे किसी और की बॉडी हो, अगर हम किसी चीज को इंसर्ट करवाते हैं तो हमारी बॉडी में कुछ ना कुछ चेंजेस देखने को मिलेगा ही मिलेगा, चाहे वो recombinant डीएनए को हमने होस्ट में क्यों ना कराया हो या फिर हमने एक पैरासीटामोल की दवाई ही खुद ना खाई, खुद क्यों ना खाई हो, अगर हमें कुछ प्रॉब्लम है या नहीं है, तो हमारी बॉडी में चेंजेस होते हैं। और अगर वो डीएनए है, अगर वो चीज डीएनए है, डीएनए जैसी चीज को अगर हम इंसर्ट करवा रहे हैं होस्ट के अंदर, तो बॉडी में तो बहुत बड़ा चेंज होगा, बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन होगा। क्यों? क्योंकि डीएनए क्या है, डीएनए एक जेनेटिक मटेरियल है और डीएनए का इंसर्ट होना मतलब पूरे जीन्स में चेंजेस हो जाना। तो इसलिए आरडीएनए मतलब recombinant डीएनए को जब हम होस्ट सेल के अंदर इंसर्ट करवाते हैं तो क्या होता है कि आपके होस्ट में ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस जनरेट होना स्टार्ट होती है। ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस क्या होगी, जनरेट होना स्टार्ट होगी, मतलब स्टार्ट हो रही है। क्या चीज? आपका ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस। अब ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस जब स्टार्ट हो रही है तो आपका जो होस्ट सेल्स हैं वो क्या हो जाएँगे, ट्रांसफॉर्म्ड हो जाएँगे, मतलब न्यू बनेंगे, उनमें चेंजेस दिखेंगे। हो सकता है उनमें कुछ ऐसे चेंजेस दिखें जो उसके जेनेटिक मटेरियल में चेंजेस होने की वजह से हो रहे हों, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से अलग-अलग अलग-अलग चेंजेस होते हैं। डिपेंड करता है कि आपका रिकॉम्बिनेंट जो डीएनए है वो किस प्रकार से जो है असर किया है, किस प्रकार से चेंजेस लेकर आया है आपके होस्ट सेल के अंदर। तो एक तो ये चीज हुई कि ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस होती है। पहला हमने देखा, क्या देखा कि ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है।
क्योंकि चेंजेस तो होंगे ही, आपने कुछ नया चीज इंसर्ट करवाया है उसमें, तो वो मिक्स्ड पॉपुलेशन ट्रांसफॉर्म्ड होंगे। मिक्स्ड पॉपुलेशन ट्रांसफॉर्म्ड क्यों? मिक्स्ड पॉपुलेशन इसलिए क्योंकि उसका खुद का डीएनए तो है ही है जो पहले था, उसके बाद आपने अपना नया डीएनए रिकॉम्बिनेंट डीएनए उसके अंदर इंसर्ट करवाया, तो दोनों का मिक्सअप जो है पॉपुलेशन जो है मिक्स्ड पॉपुलेशन का ट्रांसफॉर्मेशन होगा उसमें। उसके पहले वाले गुण भी रहेंगे और जो आपने रिकॉम्बिनेंट डीएनए डाला है उसके गुण भी रहेंगे, इसलिए मिक्स्ड पॉपुलेशन वाले जो ट्रांसफॉर्मेशन जो है and non trans transformed non transformed host cells बन जाएगा वो, जो कि होस्ट सेल जो है ट्रांसफॉर्म्ड है भी और नहीं भी है। क्यों? क्योंकि उसमें पहले के भी गुण थे जो कि ट्रांसफॉर्म नहीं कहलाएँगे, और जो नए वाले आए हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए से वो भी आएँगे, तो वो है ट्रांसफॉर्म्ड भी और नई भी है, एक तरीके से मिक्स पॉपुलेशन बोलते हैं जिसे हम, ठीक है। The selection process involves filtering the transformed host cells only. जब सिलेक्शन की प्रोसेस होती है इसमें जो है आपके ट्रांसफॉर्म्ड होस्ट सेल को ही फिल्टर किया जाता है। मतलब सिलेक्शन की प्रोसेस का मतलब ये, जब हम लोग रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की पूरी प्रोसेस को करते हैं, उसके बाद रिकॉम्बिनेंट डीएनए हमारा बन गया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए को बनाने के बाद हमने हमारे होस्ट के अंदर उसे इंसर्ट भी करा लिया। अब रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी हम करने के बाद जब होस्ट सेल में इंसर्ट करवा ले तो बहुत सारे सेल हमने लिया था, बैक्टीरियल सेल, जिसके हम अंदर हमने बहुत सारे रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो हमने बनाए थे, इन सभी को हमने किसमें इंसर्ट करवाया था, इस, इस होस्ट में। मतलब बहुत सारे होस्ट थे, बहुत सारे रिकॉम्बिनेंट डीएनए थे, हमने सबको इंसर्ट करवा दिया ताकि हमारे ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस हो। अब जब आगे की स्टडी करने के लिए जब हम सेलेक्ट करते हैं तो उन सेल्स को ही सेलेक्ट करेंगे जो ट्रांसफॉर्म्ड होस्ट सेल है, मतलब जिनके अंदर रिकॉम्बिनेंट डीएनए जाने के बाद उनमें चेंजेस हुए हैं। कई बार ऐसी स्थिति भी निर्मित होती है कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए जाने के बाद भी कोई ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो नहीं होता है, किसी प्रकार का जो चेंजेस है वो क्या है, वो नहीं होगा, नहीं होता है। तो इस वजह से आपका क्या है कि हम लोगों को स्टडी स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि रिकॉम्बिनेंट डीएनए को हम बहुत सारे यूज के नाम पॉइंट ऑफ व्यू से करते हैं, मेडिसिनल यूज, मेडिकल टेक्नोलॉजी, आपका नए आविष्कारों के लिए, नई स्टडीज के लिए और जीन की स्टडीज के लिए, इस प्रकार से बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारी चीजें हैं जिसके लिए हम लोग रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी को यूज करते हैं। तो जब आगे की प्रोसेस में हम रिकॉम्बिनेंट, जो हमारा होस्ट है, हमारे पास बहुत सारे होस्ट हैं, ठीक है, बहुत सारे हमारे होस्ट हैं, एच सी, एच सी मतलब होस्ट सेल है हमारे पास, अब सब में हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए डीएनए को इंसर्ट करवाया है, लेकिन ट्रांसफॉर्मेशन में जो ट्रांसफॉर्मेशन जो हो रहा है, जो चेंजेस हमको दिखाई दे रहे हैं, वो हमको सिर्फ इस वाले में और ये सिर्फ इस वाले में दिखाई दे रहा है। तो हम क्या करेंगे, सिर्फ इनको ही सिलेक्ट करेंगे आगे की प्रोसीजर के लिए, मतलब आगे की स्टडी के लिए, आगे के यूज के लिए हम सिर्फ उन्हें ही सेलेक्ट करेंगे, उन्हीं होस्ट सेल्स को जो ट्रांसफॉर्म्ड हुए हैं, जिनमें चेंजेस दिखा है हम लोगों को, ठीक है। तो ये एक हुआ, एक, ये एक चीज हुई। और नेक्स्ट इसके बाद बताया गया है for isolation of recombinant cells from non recombinant cell marker gene of plasmid vector is employed. अब ये जो होस्ट सेल है आपका, ये आपका होस्ट सेल है जिसके अंदर आपने अपना आर डीएनए को इंसर्ट करवाया था, ये आपका आर डीएनए जिसको आपने इंसर्ट करवाया था, ये आर डीएनए, ठीक है। अब ये आर डीएनए को आपने होस्ट सेल के अंदर इंसर्ट करवाया जिसमें कुछ चेंजेस हुए, कई बार चेंजेस नहीं हुए, हो सकता है आपके में चेंजेस हुए, तो क्या प्रोसेस हुई, ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस हुई। अब ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस हुई तो आपका जो सेल है होस्ट सेल वो ट्रांसफॉर्म्ड सेल कराएगा। अब जो है अगर ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है तो ये रिकॉम्बिनेंट सेल कहलाएँगे, और अगर ट्रांसफॉर्म नहीं हुए हैं तो ये नॉन रिकॉम्बिनेंट सेल कहलाएँगे। नॉन रिकॉम्बिनेंट सेल ये एक एक और स्थिति में कहलाएँगे जब हम लोग क्या कर रहे थे, अपने रिकॉम्बिनेंट डीएनए को इस होस्ट के अंदर इंसर्ट करवा रहे थे, तो मैंने क्या बताया था, आयन एक्सचेंज होता है, ठीक है, इलेक्ट्रोपोरेशन, थर्मल शॉक, ये सब तरीके से हम क्या कर सकते हैं, हमारे रिकॉम्बिनेंट डीएनए को इंसर्ट करवा सकते हैं। लेकिन हम लोग जो है ये जो आखिरी स्टेप पढ़ रहे हैं, आइसोलेशन ऑफ रिकॉम्बिनेंट सेल, जो मैंने अभी लिखा था, क्या लिखा था, आइसोलेशन ऑफ रिकॉम्बिनेंट सेल, ये हम कहाँ से आइसोलेट कर रहे हैं हमारे रिकॉम्बिनेंट सेल्स को, ये हम इंसर्ट करवा, हम कहाँ से आइसोलेट करें, अलग कर रहे हैं, ये मैं बता देती हूँ कि कंफ्यूजन बना रहेगा नहीं तो फिर। देखिए आपके पास आपका रिकॉम्बिनेंट डीएनए था जो आपने नया बनाया था, ठीक है, आपने इसको क्या किया, होस्ट के अंदर इंसर्ट करवाने के लिए आपने क्या किया, या तो इलेक्ट्रोपोरेशन किया, या फिर थर्मल शॉक लिया, या फिर आयन एक्सचेंज मेथड किया। मान लीजिए इलेक्ट्रोपोरेशन किया, आपने इलेक्ट्रॉनिक मतलब आपने एक सॉल्यूशन के अंदर जो है अपने होस्ट को डाल दिया और अपने रिकॉम्बिनेंट डीएनए इन दोनों को डाल दिया और इलेक्ट्रिक शॉक दिया। इलेक्ट्रिक शॉक देने की वजह से जो आपका बैक्टीरियल सेल का जो सेल वॉल था वो टूट गया, जिससे जिससे वो टूटने की वजह से ये जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए थे वो इंसर्ट कर गए इस होस्ट के अंदर। अब इस होस्ट के अंदर इंसर्ट करने के बाद आपका जो recombinant डीएनए अंदर चले गया। तो ये जो आपने सॉल्यूशन प्रिपेयर किया था जिसमें बहुत सारे होस्ट डाले होंगे ना, और बहुत सारे आपने क्या किए होंगे, recombinant डीएनए भी डाला होगा, उसके बाद आपने इलेक्ट्रोपोरेशन की प्रोसेस को स्टार्ट किया होगा। तो जब रिकॉम्बिनेशन की प्रोसेस हो गई, तो जब आपके recombinant डीएनए होस्ट के अंदर चले गए तो वो रिकॉम्बिनेंट सेल कहलाते हैं। ठीक है, जब होस्ट के अंदर आर डीएनए चले जाता है तो वो रिकॉम्बिनेंट सेल कहलाते हैं, recombinant सेल। लेकिन इसमें इंसर्ट हुआ, इसमें इंसर्ट हुआ, इसमें इंसर्ट हुआ, इन दोनों में नहीं हो पाया। ठीक है, तो वो क्या है, नॉन रिकॉम्बिनेंट सेल है। तो हम लोग को क्या करना है, जब हम अपने इस रिकॉम्बिनेंट सेल को बाहर निकालेंगे तो हमको पता होना चाहिए कि कौन से वाले में recombinant डीएनए इंसर्ट हुआ है, कौन से वाले में नहीं हुआ है। तो हम आइसोलेशन ऑफ recombinant cell का मतलब ये है कि हम इस सॉल्यूशन के अंदर से या जो भी प्रोसीजर हमने फॉलो किया है, चाहे वो आयन एक्सचेंज हो या फिर थर्मल शॉक हो या फिर इलेक्ट्रोपोरेशन की मेथड हो, वो पूरा प्रोसीजर करने के बाद हमको हमने हमारे रिकॉम्बिनेंट सेल को निकालना होता है और उन सेल्स को छोड़ देंगे जिसके अंदर हमारा recombinant डीएनए जो है वो इंसर्ट नहीं हो पाया है। ठीक है, तो इस रिकॉम्बिनेंट सेल को निकालने के लिए हमको देखना होगा कि क्या हमारे सेल के अंदर कोई ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस हुई है, कोई चेंजेस हमको दिखाई दे रहे हैं क्या, ये हमको एक देखना होगा ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है कि नहीं, क्योंकि कुछ तो चेंजेस दिखेगा उसमें, मिक्स्ड पॉपुलेशन दिखेगा, नए चीज नए गुण दिखेंगे उसमें। ठीक है, तो इस सिलेक्शन प्रोसेस को हम सेलेक्ट सेलेक्ट करने के लिए, मतलब इस recombinant डीएनए को, मतलब हमको कौन कौन से, हमारा ये वाला रिकॉम्बिनेंट है, ये वाला रिकॉम्बिनेंट है, ये वाला रिकॉम्बिनेंट सेल है, इन तीनों में recombinant डीएनए अंदर इंसर्ट हुआ है। बाकी के जो दो हैं आपके, ये और ये ग्रीन वाले, ये ग्रीन वालों के अंदर जो है, ग्रीन सेल्स के अंदर आपका नहीं हुआ इंसर्ट। हमको ये नहीं चाहिए ग्रीन वाला, हमको सिर्फ रेड वाला चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इसके लिए एक सिलेक्शन प्रोसेस के लिए हम एक फिल्टर की फिल्टरिंग की प्रोसेस करते हैं, जिसमें हमारा जो हो, ट्रांसफॉर्म्ड होस्ट सेल है वो फिल्टर हो जाते हैं, मतलब एक साइड आ जाएँगे, और जो हमारे ट्रांसफॉर्म नहीं हुए सेल जो ग्रीन कलर में दिखाई दे रहे हैं, जिनके अंदर इंसर्ट नहीं हुआ recombinant डीएनए, वो क्या हो जाता है, उस वो अलग हो जाते हैं। तो ये फिल्टर की प्रोसेस होती है। तो एक हमारा हो गया फिल्ट्रेशन की प्रोसेस होती है, फ़िल्टर करके हम अलग कर सकते हैं। और एक इसी में बताया गया है for isolation of recombinant cell from non recombinant cell marker gene of plasmid vector is employed. तो फिल्ट्रेशन की प्रोसेस करने के लिए भी हमको एक ऐसा फ़िल्टर यूज़ करना होगा जो समझ सके कि कौन सा डीएनए जो है, कौन सा बैक्टीरियल सेल जो है, जो होस्ट है हमारा, वो रिकॉम्बिनेंट सेल है और कौन सा वाला नॉन रिकॉम्बिनेंट सेल है। तो इसे समझने के लिए हम लोग एक वेक्टर को यूज़ करते हैं, ठीक है। मार्कर जीन ऑफ़ प्लाज्मिड, हम लोग एक मार्कर जीन यूज़ करते हैं जो किसका रहता है, प्लाज्मिड का, मार्कर जीन ऑफ़ प्लाज्मिड। मैंने जब आप लोगों को प्लाज्मिड पढ़ाया था तो ये भी बताया था कि प्लाज्मिड को मार्कर के रूप में भी यूज़ करते हैं क्योंकि ये मार्क करने का काम करता है किसी स्पेशल स्पेशल डीएनए को स्पेशल स्पेशल लोकेशन में। हम ट्रांसपोजोन्स में भी मार्कर के बारे में पढ़ा था। तो मार्कर क्या होते हैं, मतलब मान लीजिए कि ये आपका डीएनए है डबल स्ट्रैंडेड, तो अगर मार्कर आपने यूज किया है तो वो किसी किसी जगह पे जाके रुक जाते हैं जहाँ पर उनको कोई अलग सी चीज दिखाई देती है, कुछ अलग सीक्वेंस दिखाई देता है, इसलिए वो मार्क कर देते हैं वहाँ पर। तो मार्क करने की वजह से क्या होता है, हमको पता चल जाता है कि यहाँ पर कुछ अलग है। तो ये जो मार्कर जीन, प्लाज्मिड का मार्कर जीन हम यूज करते हैं एक वेक्टर के रूप में, किसके रूप में, एक वेक्टर के रूप में यूज करेंगे इस प्लाज्मिड के मार्कर जीन को, जिसकी वजह से क्या होगा, आपका हम लोग को पता चल जाएगा कि कहाँ पर हमारा कौन सा वाला रिकॉम्बिनेंट सेल है, कौन सा वाला नहीं है। तो उसे कैसे करेंगे, एक एग्जाम्पल के तौर पे हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर हम एक वेक्टर यूज कर रहे हैं, प्लाज्मिड वेक्टर यूज कर रहे हैं, तो कैसे होगा काम, उसको नोटिस देखते हैं हम लोग। जैसे एग्जाम्पल के लिए आपके पास है P B R three two two, ये वाला प्लाज्मिड है आपके पास, ये प्लाज्मिड है एक स्पेशल टाइप का, ठीक है। ये जो प्लाज्मिड है आपका, आ, ये प्लाज्मिड वेक्टर जो है, it it contains different marker gene. हम मैंने जब आप लोगों को प्लाज्मिड पढ़ाया था तो मैंने बताया भी था, आप लोग फिर से एक बार रिकॉल करें तो हर एक प्लाज्मिड के पास हर कोई ना कोई एक स्पेशल चीज होती है। तो ये जो P B R three two two जो है आपका प्लाज्मिड, इसके पास ऐसी आ, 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 जो सक्षमता है, मतलब आ, ये एक डिफरेंट मार्कर जीन के जैसे काम कर सकता है।
ठीक है, मार्कर जीन के जैसे काम कर सकता है, ठीक है। Ampicillin resistant gene and tetracycline resistant gene when PSTR, uh, PST1R is used, it knock out ampicillin resistant gene from the plasmid so that the recombinant cell becomes sensitive to ampicillin. अब ये जो देखिए ये P B R three two two plasmid है आपके पास, इसको आपको यूज करना है एक मार्कर जीन के रूप में। किस चीज के लिए? आपने क्या किया है, आपने रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की प्रोसेस की है, आपका होस्ट है आपके पास, किसी किसी होस्ट में जो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो है वो गया है, किसी किसी में नहीं गया है। ट्रांसफॉर्मेशन जो ट्रांसफॉर्म्ड सेल है वो आपके पास सिर्फ दो हैं, बाकी के दो नहीं हैं। तो इसलिए हम यहाँ पर क्या यूज कर रहे हैं, हम यहाँ पर P B R three two two plasmid use कर रहे हैं, जो हमको एक मार्कर जीन के रूप में हम यूज करने वाले हैं, जो क्या बताएगा कि कौन सा ट्रांसफॉर्म्ड सेल है, कौन सा ट्रांसफॉर्म सेल नहीं है, या फिर कौन सा रिकॉम्बिनेंट सेल है या फिर रिकॉम्बिनेंट सेल नहीं है। तो इसको जानने के लिए जो P B R three two two plasmid हमने यूज किया, इसको हम क्या कर रहे हैं कि ये हमने, आ, इंसर्ट करवाया किसमें, जिसमें हमने प्रोसीजर किया है वो उस, उसमें। अब ये प्लाज्मिड जो है एक जीन की तरह से कार्य, मार्कर जीन की तरह कार्य कर रहा है, तो ये क्या करेगा, सभी के अंदर इंसर्ट होगा और जहां जहां पर ये मार्क लगाएगा, ठीक है, मान लीजिए इसने यहाँ मार्क लगाया, इसके डीएनए में मार्क लगाया और एक इसके डीएनए में मार्क लगाया, तो इसलिए मार्क लगाया क्योंकि P B R three two two plasmid को इन दोनों सेल में, होस्ट सेल में एक अलग चीज दिखाई दी। वो अलग चीज क्या थी, वो अलग चीज थी रिकॉम्बिनेंट डीएनए, जो इन दोनों में उसको दिखाई नहीं दिया, तो वो यहाँ पर जाके एक मार्क लगा देगा, जिसके बाद जो है मार्क, मार्कर जीन के रूप में हमने यूज किया था, मार्क लगा दिया, जिससे हमको पता चल जाएगा कि कौन सा सेल हमारा रिकॉम्बिनेंट सेल है और उसको हम आइसोलेट कर लेंगे। तो कुछ इस प्रकार से आपका आइसोलेशन की प्रोसेस होती है रिकॉम्बिनेंट सेल्स की, क्योंकि हम एक बार तो कर लिए प्रोसेस को, recombinant डीएनए तो बना लिए, रिकॉम्बिनेंट डीएनए को हमने इंसर्ट भी करा लिया, लेकिन कुछ सेल्स ऐसे भी हैं जिसके अंदर इंसर्ट नहीं हुआ है, तो उसके लिए ज-, ये जरूरी है कि हम recombinant डीएनए का पहचान करें, और इस पहचान को करने के लिए कौन हेल्प कर रहे हैं, ये प्लाज्मिड जो हम एक मार्कर जीन के रूप में यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका था आइसोलेशन के बाद आप लोगों का recombinant डीएनए टेक्नोलॉजी कंप्लीट यहाँ खत्म होता है। इसके एप्लीकेशन से कुछ जिस एप्लीक-, जि-, जिसे हम लोग कल डिस्कस करेंगे, इसके साथ ही हम लोगों को इसमें, इसमें कुछ लिमिटेशंस और जीन क्लोनिंग के बारे में भी पढ़ना है, जिसे हम लोग कल की क्लास में करेंगे। I hope आप, आप लोगों को आज जितना मैंने इसका समझाया है वो समझ आया होगा।